और होमेट पाव की रेसिपी शेयर करी हूँ, काफी लोगों की डिमांड थी, कि आप हमारे साथ में घर पे जो बनी भी इस्ट है या बिना इस्ट के हमें पाव या ब्रेट बनाना सिखा हैं, वो भी बिना माइक्रोवेव के, तो उसी को लेकर आज मैं आपके साथ में ये वी मैंने के लिए, मैंने आपे दो कप मैदा लिया है और दो टेबल स्पून मिल्क पावडर, अगर आप एक कप मैदा लेने तो एक टेबल स्पून मिल्क पावडर लेना अपको और इसे हम अच्छे से चान लेंगे, ये प्रोसेस करना बहुत ज़रूरी है, और यह आपे एक मैंने गुन-गुना दूद लिया है, इसमें हम एक टीस पूंच इतना विनेगर एड़ करके से साइट में रखतेंगे, दूद ज़ादा गरम नहीं है, खाली हलका गुन-गुना ही है, और मैदे के अंदर इस तरह से हम गड़ा बना के इसमें हम ये खमीर जो हमने घर पे ब मैं दालिया है, दो दो कप मैदे के अंदर मैंने वन फोथ कप के तीन कप पूरे भर के खमीर का यूज किया है, और मैं आप पो दिस्क्रिप्शिन बॉक्स में दूगी, आप चेक कर सकते हैं, और यहापे मैंने वन टेबल स्पून इसमें ऑईल डाल दिया है, और थोड़ा का दूद बचा है, इसे हम रोटी या पराठे में यूज कर लेंगे, इसे फेकेंगे नहीं, तो यह हमारा आटा तयार है, और इसे अब हम अच्छे से मैश कर लेंगे, निम्बिला मसल लेंगे इसे एकदम, इस तरह से हम इस पे थोड़ा प्लैट्फरम पे ऑईल पाव और ब्रेड बनाने के लिए, इसे पर डिपेंड करता है कि आपके पाव कितने अच्छे बन सकते हैं, अगर आप यह स्टेप अच्छे से नहीं करेंगे, तो आपके पाव और ब्रेड अच्छे से फॉलो किजिए, तो आपका ब्रेड और पाव और पाव 100% शूर यह अब बड़ा सा गोला बना लेंगे और इसे हम जब तक कि पूरी तरसे फोर्मेट नियोजाए यानि पूरी अच्छे तरसे डबल नीजाए फूल के तब तक इसे हम कोई गरम प्लेस पे डक्कन लगा कर अच्छे से रख देंगे तो इस पे हलका सा उपर से ओल लगा कि इसे मैंने clean paper, food wrap वाला जो paper रहता है उससे एकदम अच्छे से मैंने pack करके रख दिया है और 6 गंडे के बाद ये हमारा आठा एकदम अच्छे से डबल हुआ है अब देख सकते है अब इसे हम हलके हलके हाथ से 3-4 मिनर तक और अच्छे से मसल लेंगी यानि नीड कर लेंगे उसके बादी से हम 3-4 इसके 4 हम बड़े-बड़े गोले बनाएंगे जिससे की हम लादी पाव बनाएंगे और एक बड़ा बॉल बना लेंगे जिससे की हम bread बनाएंगे लादी पाव बनाने के लिए मैंने केक का मोल लिया है और केक के मोल में हम हलका सा ओयल ग्रीस करेंगे और ब्रेड का लोफ बनाने के लिए मैंने यहापे जो हमारे फूड के कंटेनर आते है यूज एं त्रो वाले डिस्पॉसेबल उसमें हम हलका सा ओयल ग्रीस कर लेंगे जब दियान रखे, और चारों बॉल को हम हल्की सी दूरी पे इस तरह से रखते जाएंगे, और इसे हमें एक गंटे के लिए ढकन लगाकर या फिर उपर से कोईल पेपर या फूट रेप पेपर, इस तरह से लगाकर हमें से एक गंटे तक गरम प्लेस पे रख देंगे, ताकि ये थोड़े से और फूल के तयार हो जाएंगे उसके बाद हम इसे बिक करेंगे और ये जो बाकी का आट बचा है उसका हम ब्रेड बनाएंगे यानि लोफ ब्रेड तो इसके लिए भी मैंने एक बड़ा सा गोला बना के तयार कर लिया है और इसे हम डिस्पॉसल जो हमारा प्रोंटेनर है उसमें हम डाल देंगे और हलके हाथ से उपर से इस तरह से फैला देंगे ताकि एक जासा हो जाया और हलका सा तेल लगा लेंगे ताकि उपर इसकी पप्टी नी बंदे और इसे भी डगकर एक घंडे के लिए छोड़ देंगे अब एक घंडे के बाद मिल्क वाश करते हैं मिल्क वाश यानि हलका सा जो डूद होता है उसे हम कॉटन या प्रश की सहायता से उपर के पार्ट पे लगाते था कि उपर का जो पार्ट है वो हमारा ब्राउन हो जाए एक दम अच्छे से और इसे हम पांच मिनट तक मीडियम फ्लेम पे और उसके बाद पचास मिनट तक यानि पूरे पचास मिनट हम इसे लो फ्लेम पर बेग करेंगे यानि टोटल 55 मिनट इसे हम बेग करेंगे 55 मिनट के बाद इसे आप चेक कर सकते हैं यह हमारा ब्राइड अच्छे से बनके तयार हो गया है पांच मिनट मीडियम फ्लेम पे हमने इसे पकाने के बाद इसे हमने 50 मिनट तक लो फ्लिम्प देख किया था तो इसे हम अभी गरमा गरम ही इसे हम नहीं निकालेंगे अब इसका और भी बागी प्रोसेस हम आपको बताती हूँ यह जब हलका सा गरम रहता ना जब हम इसे भार निकालते गरम-गरम के उपर ही हम इस पर हलका सा बटर स्प्रेड करेंगे ताकि इससे शाइनिंग अच्छे है उपर का जो पार्ट है वो भी हमारा सॉफ्ट हो जाए और आदे घंटे के लिए हम इस पे कोई इस तरह से एक कपड़ा गीला करके उसे अच्छे से नीच बड़के पाव के उपर आप इस तरह से धग दीजे तो उपर वाला जो पोशन है वह गदम सॉफ्ट हो जाएगा तो आप देख सकते अब यह उपर वाला पार्ट इगनम सॉफ्ट हो चुका है और पाव भी इगनम सॉफ्ट बने है और आपको काट के दिखाती हूँ तो आप देख सकते इस तरह से हम इसे ब्रेड की स्लाइस म हमने बनाये थे उसकी अभी दिखा देती हूँ तो यह हमारे ब्रेड तो बनके में मच्छे से तयार हो गए है आप इसे जरूर ट्राइ कीजेगा अब लादी पाउ को बेग करने के लिए भी हम से प्रोसेस से इस तरह से मिल्क वाश कर लेंगे हलका सा मिल्क वाश कर लेंगे बाद इसे हमें सेम उसी तरीके से बेग करना है प्री हिट तो यह अल्रेडी पहले सी था क्योंकि हमने इसमें अभी ब्रेड बेग करी थी पांच मिनट तक मीडियम फ्लेम पे उसके बाद 45 मिनट तक इसे हम लो फ्लेम पे बेग करेंगे यानि पाव भी एकदम अच्छे से बन के तयार है लादी पाव आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे लादी पाव बन के तयार हो गये है अब इसे हम बाहर निकाल लेंगे और इस पे भी हम सेम प्रोसेस से हल्का सा बटर लगा लेंगे ताकि इस पे शाइनिंग बनी रहे और यह अधे घंटे के लिए और आदे घंटे के बाद हम देखेंगे कि उपर से हमारे पाव अच्छे से सॉफ्ट हो चुके है यह प्रोसेस भी बहुत जलूरी है ताकि अगर आप उपर से कड़क रहेंगे पाव तो अच्छी नहीं लगेंगे तो गीला कपड़ा ने इसको नीचे कि आप उपर से ढग वीज़े तो पाव उपर से सॉफ्ट हो जाएंगे आप देखिए दोस्तों मैं यह नहीं कह सकती हूँ कि एकड़म इस्ट की तरह मार्केट की तरह पाव बनके तयार हुए लेकिन जो लोग बार की इस्ट नहीं खाते है उसके लिए बहुत ही अच्छी रेसिपी आप इसे ज़रू ट्राय कीजिए देखिए हमारे पाव अच्छे बनके तयार होगे अच्छे सिख भी चुके है आप इसे एंजोई कीज़े रेसिपी को अगर आपको पसंद आए तो प्लीस मुझे कमेंट करके बताएगा मैं आपके साथ में और भी अच्छी रे इसिवेमे